अगर वॉल्कम बैक तो मैं चैनल आज मैं आप शेयर करने वाली हूं कि आप ब्लाश मतलब कैसे करेक्ट वेसे आप ब्लाश लगा सकते हैं वैसे ब्लाश लगाने में कोई रॉकेट साइंस नहीं है कोई भी लगा सकता है बथ बहुत लोग ऐसे हैं जो गलत तरीके से या गलत जगा पर ब्रश लगा लेते हैं जिसके वज़े से मतलब अच्छा नहीं लगता है दिखने में विक्स ब्लाश हम क्यों लगाते हैं ताकि हमारे चीक्स को थोड़ से लगानेगे एक तो आप ब्रश की हैं से कैसे लगा सकते हैं दूसरा एक स्पांज की हर्प से भी आपको ब्लावाना सिखाऊंगी सो मैंने तरहां मतलब बाल टाइकर लिए तकि मैं अच्छे से एक्सप्लेन करबाँ तो सबसे पहले ब्लग ब्रश की हम कैसे ब्रश अपलाए क इस तरह के प्रश आपको लेने पड़ते हैं जिसके ब्लाश बहुत जाल डेंस हो उस तरह की आपको लेने पड़ते हैं इस तरह के से एक्सेस आपको रिमूफ कर देना पड़ता है smile करेंगे अपनी fingers को nose के यहां रखके दो finger का gap रखते हुगे आपको यहां से शुरू करना है यहां से यहां तक back turn, back turn करना है उसके बाद इसे blend करना है देखा आपने कितना ही easy थाई है अगर आपको लगए यह थोड़ा कम हो गया है लेंगे जितना कम लगाएंगे और जितना ज़दा ब्लैंड करेंगे उतना ही अच्छा glow आएगा see the difference कितना ज़दा healthy लग रहा है यह वाला side तो अब मैं आपको बताऊँगी कि आप sponge की help से कैसे मतलब blush लगा सकते है आपको एक मतलब ब्लाश में इसे मतलब डिप करेंगे तो अगर इस पर थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा कि पानी रहा तो आपको ब्लाश वेट हो सकता है खराब हो सकता है तो इस अच्छी तरीकी से निचोड लिजेगा उसके बाद बहुत ही थोड़ा सा आपको जितना चाहिए सेम उसी जगा पर जहां हमने यहां लगाया ज्यादा इस तरफ है तो आप दूसरे तरफ से इसे लेकर अगर आप स्पैंश के हल्प से लगाते हैं ना आपका मतलब कोई भी मेकप स्वेट पूब रहता है इदर से दर ही लेकर नहीं अफकॉस क्योंकि यह डैम होता है दर हें गर्मी में यह वाला मतलब स्पांज वाला साइट जादा यूज कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप क्या प्रूब करते हैं और आप अब आप कमेंट करके बताएगा आपको मेरे ये दू तरीके कैसे लगे पसंद आया तो लाइक करिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और तब तक के लिए बाए